साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। चलिए आज के खूबसूरत सी साखी सुनते हैं। एक बार एक पंडित जी ने एक दुकानदार के पास अपने 500 रुपये गिरवी रख दिए। पंडित जी ने सोचा कि जब मेरी बेटी की शादी होगी तो मैं ये पैसे वापस ले लूँगा। अब कुछ सालों के बाद जब पंडित जी ने अपनी बेटी का रिश्ता कर दिया तो पंडित जी उस दुकानदार के पास गए, लेकिन दुकानदार ने उनके पैसे देने से इनकार कर दिया और बोला कि आपने मुझे कब पैसे दिए। दुकानदार ने पंडित जी से कहा कि क्या मैंने आपको कुछ लिख कर दिया है। पंडित जी उस दुकानदार की इस हरकत से बहुत परेशान हो गए और बड़ी चिंता में डूब गए। फिर कुछ दिनों के बाद पंडित जी को याद आया कि क्यों ना मैं राजा से इस बारे में शिकायत कर दूं ताकि राजा कुछ फैसला कर देंगे और मेरा पैसा मेरी बेटी की शादी के लिए मिल जाएगा। फिर पंडित जी राजा के पास पहुंचे और अपनी फरियाद सुनाई। राजा ने पंडित जी से कहा कि कल हमारी सवारी निकलेगी, तुम उस दुकानदार की दुकान के पास में ही खड़े रहना। अब अगले दिन राजा की सवारी निकली। सभी लोगों ने फूल मालाएं राजा को पहनाई, किसी ने राजा की आरती उतारी। पंडित जी उसी दुकान के पास खड़े थे। जैसे ही राजा ने पंडित जी को देखा तो उन्होंने राजा जी ने पंडित को प्रणाम किया और कहा, गुरुजी आप यहाँ कैसे? आप तो हमारे गुरु हैं, आइए हमारी बग्घी में बैठ जाइए। अब वो दुकानदार जिसने पंडित के पैसे रखे हुए थे वो ये सब देख रहा था। उसने भी राजा की आरती उतारी थी और राजा की सवारी आगे बढ़ी। थोड़ी दूर चलने के बाद राजा ने पंडित जी को बग्घी से नीचे उतार दिया और कहा, पंडित जी हमने आपका काम कर दिया है, अब आगे आपका भाग्य। उधर वो दुकानदार सब कुछ देखकर हैरान था कि पंडित जी की तो राजा से बहुत ही अच्छी साठ-गांठ है, कहीं पंडित जी मेरी हरकत के बारे में राजा को ना बता दें कि मैंने उनके पैसे नहीं दिए। उस दु-, दुकानदार ने उसी समय अपने मुनीम को पंडित जी को ढूंढ कर लाने को कहा। पंडित जी एक पेड़ के नीचे बैठे कुछ सोच रहे थे। अब उस दुकानदार के मुनीम जी ने बड़े ही आदर के साथ पंडित जी को कहा कि दुकानदार आपको बुला रहे हैं, आप मेरे साथ चलिए। अब जैसे ही पंडित जी उस दुकानदार के पास गए तो दुकानदार ने आते ही पंडित जी को प्रणाम किया और बोला, पंडित जी मैंने काफ़ी मेहनत की और अपने पुराने खातों को देखा तो पाया कि खाते में आपका 500 रुपया जमा है और पिछले 10 सालों में ब्याज के 12,000 रुपये भी हो गए हैं। पंडित जी आपकी बेटी भी तो मेरी बेटी जैसी ही है, और इसीलिए 1000 रुपये आप मेरी तरफ से ले जाइए और अपनी बेटी की शादी में लगा दीजिए। इस प्रकार उस दुकानदार ने पंडित जी को 13,500 रुपये देकर बड़े ही प्रेम के साथ विदा किया। साध संगत जी, जब मात्र एक राजा के साथ संबंध होने से हमारी विपदा, पंडित जी की विपदा दूर हो गई, तो हम अगर इस दुनिया के राजा यानी कि सतगुरु परमात्मा निरंकार दातार के साथ अगर हम संबंध जोड़ लें तो हमें कोई भी समस्या, कठिनाई या परेशानी हमारे साथ किसी भी तरह की परेशानी नहीं रहेगी और किसी भी तरह का अन्याय का तो प्रश्न ही नहीं उठता। इसीलिए हमें भी अगर संबंध जोड़ना है तो इस ईश्वर, इस निरंकार दातार सतगुरु के साथ हमने संबंध जोड़ना है। उम्मीद करूंगी कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.